Hello my dear students, कैसे हैं आप सभी? आई होप दैट सभी शानदार होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। माय डियर, मैं विजय बहादुर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का जेई के सबसे शानदार चैनल allen jee पर। माय डियर, एक लाइन तो आप लोगों ने सुनी होगी, मंजिल उसी को मिलती है जिसके सपनों में जान होती है, मंजिल उसी को मिलती है जिसके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता बच्चों, हौसलों से उड़ान होती है। जी हाँ माय डियर, हौसलों से उड़ान होती है। एलन आप लोगों के लिए लेकर आया है हौसलों से भरपूर उड़ान सीरीज के शानदार शानदार सेशन। और बच्चों उसी क्रम को जारी रखते हुए आज अपन डिस्कशन करने वाले हैं circular motion. लेकिन माय डियर, circular motion पर अपन डिस्कशन करें, उसके PYQ पर अपन डिस्कशन करें, उससे पहले अपन ये जान लेते हैं कि circular motion के जो सब टॉपिक्स हैं उनका वेटेज कितने परसेंटेज रहा है JEE Main के अंदर। तो बच्चों उसके लिए हमने एक डीप डाटा तैयार करा है। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि किस सब टॉपिक्स का वेटेज कितना परसेंटेज JEE Main में रहा है। तो देखिएगा बच्चों, अगर मैं बात करूं kinematics of circular motion, definition and terminology of polar coordinate की, तो यहां से JEE Main ने 20% क्वेश्चन पूछे हैं। वहीं अगर मैं बात करूं बच्चों सेंट्रीपिटल एंड टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की, तो यहां से 23% क्वेश्चन पूछे गए हैं। वहीं बच्चों अगर मैं बात करता हूं डायनामिक्स यानी कि सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस की, तो यहां से 47% क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और बच्चों अगर मैं बात करूं बैंकिंग ऑफ रोड की, तो यहां से JEE Main में 5% क्वेश्चन पूछे गए हैं। और बच्चों अगर मैं बात करूं नॉन यूनिफॉर्म circular motion की, तो यहां से भी 5% क्वेश्चन पूछे गए हैं। लेकिन बच्चों आप लोगों को पता है कि बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तो माय डियर, अगर, अगर अपन को JEE Main में टॉप परसेंटेज चाहिए तो अपन को इन सभी सब टॉपिक्स को अच्छे से ग्रैस्प करना होगा। बट माय डियर, जिनका वेटेज ज्यादा है, जिन सब टॉपिक्स का वेटेज ज्यादा है, उसको तो अपन को किसी भी हाल में नहीं छोड़ना है। तो माय डियर, बिना किसी देरी के अपन अभी स्टार्ट करते हैं PYQs के शानदार शानदार क्वेश्चंस। चलिए देखते हैं, सबसे पहले इस क्वेश्चन पर डिस्कशन करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, A particle of mass m is fixed to one end of a light spring having force constant K and unstretched length L. देखिए बच्चों, सबसे पहले तो अपन को जैसा उसने डिस्कस करा है वैसा अपन क्या करते हैं, डायग्राम यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं। देखो एक पार्टिकल है जिसका मास एम है, उसको अपन ने फिक्स कर दिया एक एंड से। भाई ये पार्टिकल मास एम का अपने पास में हो गया, इसको अपन ने लाइट स्प्रिंग से ये फिक्स कर दिया, ठीक है। आ, स्प्रिंग कांस्टेंट अपन को दिया हुआ है बेटा के, और इसकी अनस्ट्रेच लेंथ भी अपन को एल दी हुई है। The other end is fixed, और इसका दूसरा एंड अपन ने ये फिक्स कर दिया। The system is given an angular speed omega about the fixed end of the spring. अपन ने इस फिक्स, ये फिक्स एंड है, इसके अबाउट अपन ने इसको क्या करा बेटा, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा दे दी। अब क्या होगा, अब यहाँ पर बोल रहा है आगे that it rotate in a circle gravity free space. भाई ग्रेविटी फ्री स्पेस में ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। Then the stretch in the spring, तो अपन को ये बताना है कि स्प्रिंग में स्ट्रेच कितना हुआ। तो my dear क्या होगा, अब जैसे ये क्या करेगा, जैसे ये कुछ ना कुछ एंगुलर स्पीड के साथ में circular motion करने लगेगा तो इसमें कुछ ना कुछ स्ट्रेच आ जाएगा। अब पहले इसकी लेंथ एल थी, अब बोल दीजिए कि इसकी लेंथ कितनी हो गई, एल प्लस एक्स। ठीक है, अब बच्चों क्या करना है अपन को, देखो ये अपने पास में जो सिस्टम है ये कैसा है, अपने पास में नॉन इनर्शियल फ्रेम है, यानी कि इसका कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन है। तो नॉन इनर्शियल फ्रेम में क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए अपन क्या करते हैं बेटा, उसी फ्रेम में जाकर बैठ जाते हैं। तो आ जाइए यहाँ पर इस फ्रेम में आकर अपन बैठ गए और अपन ने यहीं से ऑब्जर्वेशन करा, क्यों, ताकि अपन न्यूटन्स लॉ को वैलिड कर पाए। चलिए, तो जब अपन यहाँ पर आएँगे तो आपको पता है कि जब अपन नॉन इनर्शियल फ्रेम में आ जाते हैं तो वहाँ पर क्या लगाते हैं बेटा, स्यूडो फोर्स अप्लाई करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर स्यूडो फोर्स क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा देंगे क्या अपन, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा देंगे तो ये अपने पास में कितना हो गया, एम आर ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो स्प्रिंग अंदर की तरफ फोर्स कितना लगा रही है बच्चों, ये लगा रही है के एक्स। ठीक है बच्चों, तो अब आप इस फ्रेम में बैठकर देख रहे हो तो आपके रेस्पेक्ट में ये मास कैसा है बेटा, रेस्ट में है। अगर मास अपने लिए रेस्ट, रेस्ट में है तो अपन क्या कर सकते हैं, फोर्सेस को बैलेंस करा सकते हैं। फोर्सेस बैलेंस कराते हैं। आइए देखिए, ये हो गया अपने पास में के एक्स, अब ये है एम आर ओमेगा स्क्वायर। तो बच्चों रेडियस कितनी है, अगर मैं इस फिक्स एंड से देखूँ तो ये रेडियस कितनी हो गई, एल प्लस एक्स हो गई क्या, तो मैंने लिख दिया M L plus X omega square. ठीक है, अब अपन को क्या निकालना है बेटा, इसमें स्ट्रेच निकालना है, यानी कि x की वैल्यू अपन को चाहिए, यानी कि x को अपन सेपरेट कर देते हैं और देखते हैं कि आंसर अपने पास में क्या आता है। ये हो गया के एक्स, ये हो गया my dear M L omega square, ये हो गया एम एक्स ओमेगा स्क्वायर। अगर इसे अपन यहाँ से सोल्व करते हैं बेटा तो ये कितना आ जाएगा अपने पास में रिजल्ट, ये इधर आया नेगेटिव हो गया, ये अपने पास में एम एल ओमेगा स्क्वायर। अगर x को अपन कॉमन ले लेते हैं my dear तो ये अपने पास में हो गया M L omega square upon में k माइनस ओमेगा स्क्वायर। तो my dear देखते हैं ये अपने पास में सेकंड ऑप्शन बिल्कुल मैच कर रहा है, that means second option अपना बिल्कुल करेक्ट होगा। चेक करते हैं, बिल्कुल सही आंसर है यार। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन डिस्कशन करते हैं। देखिए, two particles A and B are moving on two concentric circle. दो पार्टिकल है बच्चों अपने पास में ए और बी, ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल के अंदर मोशन कर रहे हैं कुछ इस तरीके से। रेडियस एक की आर वन है, दूसरे की are to है और दोनों इक्वल एंगुलर स्पीड ओमेगा से चल रहे हैं। T is equal to zero पर इनकी पोजीशन और डायरेक्शन ऑफ मोशन अपन को दी हुई है बेटा। रिलेटिव वेलोसिटी अपन को फाइंड करनी है V A minus V B at T is equal to pi upon two omega पर, यानी कि इस टाइम पर अपन को रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड करनी है। तो my dear अपन ये देखते हैं कि इतने टाइम में इन्होंने कितना एंगल कवर करा। तो एंगल कैसे निकालेंगे यार, अपन को एंगुलर स्पीड दी हुई है, टाइम दिया हुआ है, यानी कि अपन बात कर लेंगे थीटा अपन को फाइंड करना है। तो कैसे निकालेंगे बेटा, theta is equal to omega T, ठीक है। तो यहां से अपन ये देख लेते हैं एंगल कितना कवर करा। तो ये हो गया my dear omega T की वैल्यू अपने पास में हो गई पाई अपॉन टू ओमेगा, और ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, that means इन्होंने थीटा कितना कवर करा बेटा, 90 डिग्री इन्होंने एंगल कवर करा। अब यार पहले तो अपन ये क्या करें, इसका डायग्राम यहां पर ड्रॉ करें। अब ये डायग्राम ड्रॉ कर लिया अपन ने, तो देखते हैं यार यहां से यहां तक 90 डिग्री ये हो गया, यानी कि यहां पर पहुंच गया। अब बच्चों ये यहां पर पहुंचेगा तो अपन को रिलेटिव वेलोसिटी चाहिए ना इनकी, तो यहां पर रिलेटिव वेलोसिटी लिखें। सबसे पहले तो अपन ए की वेलोसिटी निकाल लेते हैं, फिर बी की वेलोसिटी निकाल लेते हैं और अपन फिर रिलेटिव वेलोसिटी निकाल लेंगे। क्या बोलते हो यार, जल्दी से बताओ यहां पर वेलोसिटी कितनी होगी। ओमेगा से घूम रहा है तो ये ओमेगा, ये रेडियस आर वन, तो ये हो गया आर वन। देखो इस डायरेक्शन में है तो माइनस का आई कैप लिख लेंगे बेटा, ये वाला इस वाली तरफ आ रहा है, ठीक है, ये अपने पास में क्लॉकवाइज घूमता हुआ आ रहा है बेटा, तो ये हो गया अपने पास में वेलोसिटी लिखेंगे ओमेगा are to, और ये भी अपने पास में कैसा है बेटा, नेगेटिव एक्स एक्सिस में है, that means ये कितना हो गया अपने पास में माइनस का आई कैप। अब अपन को V A vector minus V B vector लिखना है बेटा, तो ये हो गया अपने पास में वी ए वेक्टर, ठीक है, और ये अपने पास में हो गया वी बी वेक्टर, ठीक है। तो देखिए V A vector minus V B vector करेंगे बेटा, तो ये वाला कैसा हो जाएगा अपने पास में, यहाँ माइनस है, यहाँ पर भी माइनस है, that means are to कैसा हो जाएगा बेटा, प्लस का हो जाएगा, और ये रहेगा कैसा, माइनस का। तो ओमेगा और आई कैप कॉमन आ रहा है, तो देखिए अब यहां से मैं लिख देता हूं V A vector minus V B vector, तो ये ओमेगा तो कॉमन आ गया, are two plus का हो जाएगा बेटा, और आर वन कैसा है, नेगेटिव है, और आई कैप कॉमन आएगा, तो अपने पास में फोर्थ वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, that means fourth option बिल्कुल करेक्ट होगा। My dear देखते हैं अगले क्वेश्चन में अपने पास में क्या दिया हुआ है। A particle of mass m is moving in a circular path of constant radius such that its centripetal acceleration alpha is varying with time as a is equal to k square r t square where k is a constant. भाई अपन को सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन किस फॉर्म में दिया हुआ है बेटा, कुछ इस तरीके से दिया हुआ है। तो ये इंफॉर्मेशन दी हुई है, अपन इसको यहां पर लिख लेते हैं। देखिए जरा, ये अपने पास सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो गया we square upon are, ठीक है, स्मॉल are है तो अपन यहां पर लिख लेते हैं ये स्मॉल are, ठीक है।
V square upon R, ये अपने पास में हो गया K square R T square. अगर मैं यहां से बात करूं वी की तो ये अपने पास कितना आ जाएगा बेटा, के आर टी। अगर मैं टी बराबर जीरो पर बात करूं तो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी बेटा अपने पास, जीरो हो गई। और अगर मैं टी बराबर टी टाइम पर बात करूं तो वेलोसिटी अपन को गिवन ही है के आर टी, ठीक है। अब अपन को क्या निकालना है, पावर डिलीवर। भाई यही पूछ रहा है कि पावर डिलीवर कितनी हुई है, ठीक है, जो फोर्स लगा है उस वजह से। तो अपन को पता है यार कि पावर क्या होती है अपने पास में, D W upon D T, ठीक है। अब डी डब्ल्यू, अब यहां से अपन वर्क एनर्जी थ्योरम से क्या ये जानते हैं भाई डी डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। तो my dear change in kinetic energy लिखेंगे तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी तो कितनी हो गई, जीरो हो गई, क्योंकि वेलोसिटी कितनी है जीरो, तो फाइनल हो जाएगी अपने पास में half M V square. V की वैल्यू ये रही अपने पास में के आर टी, ठीक है। चलिए वैल्यू डाल देते हैं यहां पर, तो ये हो गया डी अपॉन डी टी, और काइनेटिक एनर्जी लिख लेते हैं बेटा, तो हाफ एम वी स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये कितना आ जाएगा बेटा, K square R square T square. अब देखिए एम के और आर कांस्टेंट है और टू भी कांस्टेंट है, इसको बाहर निकाल लेते हैं। टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करेंगे my dear, तो कितना आ जाएगा अपने पास में, half M K square R square, T square का कितना हो गया बेटा टू टी, तो टू से ये टू कैंसिल हो गया अपने पास, और यहां पर क्या बचेगा, M K square R square T. That means C वाला ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो चेक कर लेते हैं आंसर बिल्कुल सही है, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था बेटा अपने पास में, ठीक है। चलिए बेटा आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, एक बॉडी है, उसको अपन ने t is equal to zero से प्रोजेक्ट करा with a velocity 10 metre per second at an angle of 60 degree with the horizontal. भाई डायग्राम इसका बना लेते हैं। अपन ने क्या करा, ये एक बॉडी ली, उसको प्रोजेक्ट कराया 60 डिग्री के एंगल पर, ये हॉरिजॉन्टल के साथ में। बढ़िया अच्छा सा क्वेश्चन है बेटा, बिल्कुल फोकस होकर देखिएगा, ठीक है। ये अपने पास में 10 मीटर पर सेकंड से इसको अपन ने प्रोजेक्ट कराया, ये अपने पास में कितना हो गया 10 cos 60, 10 cos 60, that means, that means अपने पास में 5 हो गया, ठीक है। डायरेक्ट यहां पर अपन चाहें तो वैल्यू रख सकते हैं। अब आप बताइए मेरे को, ये तो अपने पास में 5 हो गया, अगर मैं इसके वर्टिकल कंपोनेंट की बात करूं बेटा तो ये कितना हो गया अपने पास में 5 रूट थ्री, ठीक है बेटा। अब अपन से क्या पूछता है आगे, the radius of curvature of its trajectory at t is equal to 1 second. भाई रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखी है t is equal to 1 second पर बेटा आर। अब अपन के दिमाग में एक चीज क्लियर हो जानी चाहिए, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होती है। भाई रेडियस ऑफ कर्वेचर अपने दिमाग में आ गया बेटा कि वी स्क्वायर अपॉन ए।
लेकिन वहां पर जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है बेटा वो एक्सेलरेशन के कैसे होगी, परपेंडिकुलर होगी। ये बात आप लोगों को पता है। तो चलिए आइए अब क्वेश्चन को अपन यहां पर कर देते हैं जल्दी से। तो देखिएगा बच्चों, देखो एयर रेजिस्टेंस कुछ है नहीं, तो t is equal to one second पर अगर मैं बात करूं तब भी वेलोसिटी जो अपने पास हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वो कितनी रहेगी बेटा, फाइव ही रहेगी, ठीक है। और अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन में बात करूं तो वर्टिकल डायरेक्शन में कितनी हो जाएगी बेटा, वी वाई बराबर u y plus A T. अब बेटा देखो वाई डायरेक्शन में ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन नीचे लग रहा है, यानी कि ए एक्सेलरेशन की वैल्यू हो गई टेन और टाइम अपने पास में वन है, तो क्या यहां पर अपन लिख सकते हैं five root three minus ten. अरे कोई दिक्कत तो नहीं हुई बेटा, ठीक है। अब मेरे को ये बताओ कि यहां पर अगर मैं देखूं तो वेलोसिटी की डायरेक्शन कुछ ऐसे है। अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन बेटा ऐसे है तो मैं यहां से ये एंगल निकाल सकता हूं क्या, फाइव you angle मिलेगा मेरे को, कितना मिलेगा बताओ, टेन फाइव कितना हो गया बेटा अपने पास, V Y upon V X, ये हो गया five root three minus ten upon में फाइव, ठीक है, यानी कि रूट थ्री माइनस टू। अब my dear आप लोग मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं तो रूट थ्री माइनस टू आपको पता होना चाहिए कि टेन फाइव कहां पर मिलता है अपन को, यानी कि अगर मैं फाइव की वैल्यू फिफ्टीन डिग्री रख दूंगा तो मेरे को क्या मिल जाएगा, root three minus two. That means बच्चों जो फाइव की वैल्यू है वो कितनी आ गई अपने पास में, पंद्रह डिग्री, ठीक है। अब देखिए यहां से अपन को रेडियस ऑफ कर्वेचर फाइंड करना है बेटा, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपॉन ए, ठीक है बेटा। अब देखो we square, अब यार यहां से आप वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकाल सकते हो काफी इजीली, ठीक है। तो ये तो अपने पास में आ जाएगा और स्क्वायर करेंगे तो वो रूट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो we square तो निकाल देते हैं अपन जल्दी से। देखिए ये अपने पास फाइव का स्क्वायर हो गया बेटा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और ये अपने पास में कितना हो गया, अगर मैं इसका स्क्वायर करूंगा तो कितना हो गया बेटा सेवेंटी फाइव, ये प्लस हंड्रेड और ये टू ए बी, तो अपने पास में कितना हो गया बेटा ये हंड्रेड रूट थ्री, ठीक है। और एक्सेलरेशन, अब बात करते हैं बेटा एक्सेलरेशन की, तो my dear ध्यान से देखिएगा कि एक्सेलरेशन यहां पर डाउनवर्ड कितना लग रहा है जी, ठीक है, और जो अपने पास वेलोसिटी की डायरेक्शन आई है बेटा वो कुछ इस तरीके से आई है। लेकिन बच्चों अपन को पता है कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन जो लेने अपन को कैसे लेने हैं, वेलोसिटी की डायरेक्शन के कैसा लेना है, परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन अपन को चाहिए। तो परपेंडिकुलर कौन सा हो जाएगा बेटा, ये वाला हो जाएगा। अब ये फाइव है तो ये वाला नाइंटी माइनस फाइव और ये वाला अगेन क्या हो जाएगा बेटा फाइव, तो इसकी वैल्यू अपने पास में कितनी हो गई जी कोस फाइव, यानी कि my dear जो एक्सेलरेशन होगा उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी जी कोस फाइव। तो वैल्यू डालते हैं और आंसर निकाल लेते हैं इसका जल्दी से। देखिएगा जी कोस फाइव यानी कि टेन कोस फिफ्टीन, और कोस फिफ्टीन कितना होता है बेटा, कोस फिफ्टीन की वैल्यू तुम्हें पता होनी चाहिए, ये कितनी होती है अपने पास में जीरो पॉइंट नाइन सिक्स।
ठीक है, 0.96 वैल्यू डालते हैं बेटा, आंसर आ जाएगा अपने पास में कितना हो गया, 200 माइनस 100 रूट थ्री, ये हो गया अपने पास में 10 into zero point nine six, that mean nine point six हो जाएगा बेटा। रूट थ्री कितना होता है 1.7320, ठीक है बेटा। तो 100 को 1.7320 से मल्टीप्लाई करेंगे बेटा तो अपने पास में आ जाएगा 173.20। तो 200 में से अगर 173.20 गए बेटा तो अपने पास बचा 26.80 अपॉन में 9.6। और माय डियर अगर आप 26.80 को 27 मान लो अप्रोक्स और 9.6 को अप्रोक्स 10 मान लो तो अपने पास में रिजल्ट किसके आसपास आ जाएगा, 2.7 के आसपास आ जाएगा। तो देखिए माय डियर कौन सा ऑप्शन अपन को 2.7 के सबसे ज्यादा क्लोज लग रहा है, दैट मीन्स थर्ड ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो माय डियर कितना इजीली अपन ने इस क्वेश्चन को कर दिया, बट फोकस करना था कि अपने पास में जो ये फॉर्मूला है उसको अप्लाई कैसे करना है। तो माय डियर आई थिंक आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए भाई एक और शानदार सा बेहतरीन सा क्वेश्चन माय डियर देखिए, a bead of mass M stay at point P A B. भाई यहां पर एक बीड अपने पास में स्टे कर रहा है on a wire bent in the shape of a parabola y is equal to 4cx square and rotating with angular speed omega. The value of omega is, भाई ओमेगा की वैल्यू अपन को बतानी है कि यहां पर ओमेगा कितना होगा। भाई ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से ही है माय डियर, जैसे मान लीजिए कि कोई गिलास है अपने पास में, उसमें वाटर है और वाटर के अंदर अपन ने एक कुछ भी अनार का दाना या कुछ भी कुछ पार्टिकल डाल दिया और जब अपन उस पानी को घुमाएंगे तो वो दाना कहाँ होगा बेटा, ऊपर की तरफ आ जाएगा। तो ऐसे ही अपन ने क्या करा, ये वा-, वायर इसके अंदर अपन ने बीड डाला और उसको जब अपन ऐसे घुमाएंगे, ठीक है, ये इस एक्सिस के अबाउट घुमा रहे हैं ना ओमेगा से, तो वो क्या होगा, वो जो बीड होगा वो यहां पर आ जाएगा। अब अपन को बतानी है कि उसकी जो एंगुलर स्पीड है बेटा वो कितनी होगी, ठीक है, ओमेगा अपन को बताना है। तो सबसे पहले एक डायग्राम बनवाओ यार, यहां पर एक डायग्राम बना दो, जल्दी से बनाओ, वेरी गुड, क्या बात है यार। अब देखिएगा बेटा, मैं अगर बात करूं, देखो जब भी आप ऐसे नॉन एक्सेलरेटेड, यहां पर अपन क्या करें, आ, ये एक्सेलरेटेड फ्रेम है यानी कि नॉन इनर्शियल फ्रेम में जब भी क्वेश्चन डिस्कशन करना हो बेटा तो इसी फ्रेम में आकर डिस्कशन कर लेते हैं अपन। तो चलिए इसी फ्रेम में आकर बैठ गए, तो अपन ने नो-, यहां पर ऑब्जर्व करा बेटा कि ये लगा अपने पास में नॉर्मल फोर्स, तो ये नॉर्मल फोर्स लगा माय डियर, और यहां से आकर देखेंगे अपन तो बाहर की तरफ क्या लगेगा, स्यूडो फोर्स लगेगा एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, ये अपने पास में लग गया बेटा एम आर ओमेगा स्क्वायर।
ठीक है, ये अपने पास में लग गया बेटा एम आर ओमेगा स्क्वायर। ठीक, तो देखिएगा अगर मैं यहां से एक टेंजेंट खींचता हूं, ये एक मैंने टेंजेंट खींचा बेटा, तो ये एंगल बना अपने पास में थीटा। अगर ये एंगल थीटा बना, मैं यहां पर नॉर्मल के कंपोनेंट लूंगा, ठीक है, ये थीटा बना है my dear, तो ये 90 माइनस थीटा बनेगा, तो ये वाला एंगल भी कितना बन जाएगा, थीटा। ठीक है, तो इसके कंपोनेंट करें, कंपोनेंट करें बेटा, तो ये कितना हो गया एन कोस थीटा, और ये वाला हो गया अपने पास में एन साइन थीटा, और डाउनवर्ड फोर्स कितना लगेगा my dear, ये लगेगा एम जी। अब इसी फ्रेम में बैठे हो तो इसी फ्रेम में बैठे हो तो ये जो ऑब्जेक्ट है वो कैसा है बेटा, रेस्ट में है। न्यूटन्स लॉ अप्लाई कर सकते हैं अपन, बिल्कुल वैलिड होंगे यहाँ पर। स्यूडो फोर्स अपन ने अप्लाई कर ही दिया है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा दिया एम आर ओमेगा स्क्वायर। चलिए इक्वेशन बैलेंस कर लेते हैं। तो ये अपने पास कितना हो गया बेटा, N sine theta is equal to M R omega square, ठीक है, और ये अपने पास हो गया N cos theta is equal to M G. First upon second करेंगे तो साइन अपॉन कोस कितना हो गया बेटा, tan theta, N to N cancel, M से एम भी कैंसिल। अब my dear ये बताइए जो रेडियस है, जो ये रेडियस है उसकी वैल्यू कितनी है अपने पास में, ये जो डिस्टेंस है वो कितनी हो गई अपने पास ए। तो क्या मैं आर की जगह लिख सकता हूं ए, तो ये हो गया ए ओमेगा स्क्वायर अपॉन में जी। अब my dear ये इक्वेशन भी तो अपन को दी हुई है, y is equal to four C x square, और टेन थीटा भी है, तो दिमाग में कुछ स्लोप जैसा बात आई कि नहीं आई? अरे बोलो यस और नो कि आपके दिमाग में आया स्लोप। तो अपन ने क्या करा, y का डिफरेंशिएशन कर दिया बेटा x के रेस्पेक्ट में, तो ये कितना हो गया अपने पास में d y upon d x, और four C x square, four C x square का अपन अगर यहाँ पर डिफरेंशिएशन करेंगे बेटा तो ये फोर सी तो ऐसे का ऐसा रहेगा, और एक्स स्क्वायर का कितना हो गया टू एक्स, ठीक है, और x का जो कोऑर्डिनेट है बेटा वो कितना है अपने पास में a है। तो अगर मैं यहाँ पर वैल्यू डालूंगा dy upon D x में, x की वैल्यू अगर मैं रखता हूं बेटा तो कितना हो गया फोर टू जा एट सी, और ये हो गया a, यानी कि स्लोप आ गया a omega square upon g, और dy upon D x जब अपन ने सोल्व करा तो आ गया बेटा एट सी ए। अब इन दोनों को अपन इक्विलेट कर देते हैं और यहां से ओमेगा अपने पास में आ जाएगा। चलिए जल्दी से इसे सोल्व करा, eight C A is equal to ये हो गया ए ओमेगा स्क्वायर अपॉन में जी, ठीक है बेटा, तो ए से ए कैंसिल, तो ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर कितना आ गया बेटा एट सी जी, ठीक है, और ओमेगा की वैल्यू आ गई रूट एट सी जी, तो रूट एट को क्या लिख सकते हो, टू रूट टू लिख सकते हो कि नहीं, ठीक है, तो ये हो गया टू रूट टू और ये सी जी, तो यानी कि अपने पास में सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ my dear, second option अपना बिल्कुल करेक्ट हो गया। देखिए बेटा इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, a clock has a continuously moving second hand of a 0.1 metre length. भाई अपने पास में एक क्लॉक है, ठीक है ना, ये क्लॉक अपन ने बनाई, ठीक है, इसमें सेकंड वाली सुई के बारे में अपन को इंफॉर्मेशन दी है कि ये 0.1 मीटर लेंथ की है। ठीक है, the average acceleration of the tip of the hand, भाई अपन को इसका एवरेज एक्सेलरेशन बताना है। तो my dear मेरे को ये बताइए कि इस पर एक्सेलरेशन कौन सा लगेगा? भाई सेकंड वाली सुई है, इसे क्लॉकवाइज घूमेगी, है ना। अब सुई पर आपको पता है यार क्लॉक में कौन सा एक्सेलरेशन होगा, केवल सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा। भाई इसकी स्पीड तो कंटिन्यूअसली चेंज तो नहीं हो रही है, ठीक है, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन लगा, यानी कि इसका एवरेज एक्सेलरेशन कितना होगा बेटा, ओमेगा स्क्वायर आर ही होगा। ठीक है my dear, अब सबसे पहले अपन ये बात कर लेते हैं यार ओमेगा क्या होगा, इसके लिए ओमेगा की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो ओमेगा कितना हो जाएगा बेटा, टू पाई अपॉन टी। भाई सेकंड वाली सुई का टाइम पीरियड कितना होगा, एक चक्कर कंप्लीट करने में अपन को पता है 60 सेकंड लगेंगे, तो यहाँ 60 रखेंगे तो ओमेगा की वैल्यू हो गई बेटा पाई अपॉन थर्टी रेडियन पर सेकंड। ठीक है, अब ये वैल्यू उठाकर यहाँ पर रख देते हैं, एवरेज एक्सेलरेशन आ गया। देखो कितना आसान सा क्वेश्चन था, लेकिन सारा खेलता बेटा फोकस का। ठीक है, तो ये अपने पास में हो गया पाई स्क्वायर अपॉन में 900 मल्टीप्लाई are की वैल्यू हो गई बेटा 0.1, यहाँ से पॉइंट हटाएँगे, नीचे 10 लगेगा, तो अपने पास में रिजल्ट कितना आ गया बेटा, pi square upon nine into ten power three. ठीक है, और पाई स्क्वायर की वैल्यू किसके आसपास होती है बेटा, 10 के आसपास होती है, तो अपने पास ये कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा ऑलमोस्ट, और 10 की पावर 3 अगर अपने पास ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस थ्री, because अपन को ऑर्डर ही बताना था बेटा, तो 10 power minus three is your correct answer. ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं बेटा। देखिए इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, A particle is moving with uniform speed along the circumference of a circle of radius r under the action of central fictitious force which is inversely proportional to the r cube. अब बच्चों देखो, अपने पास में एक पार्टिकल है, ठीक है, यूनिफॉर्म स्पीड से अपने पास में घूम रहा है और उस पर क्या हो रहा है, सेंट्रीपिटल फिक्टिशियस फोर्स लग रहा है। देखो जो इंफॉर्मेशन दी हुई है वो अपन लिख देते हैं, ठीक है। फिक्टिशियस फोर्स किसके प्रोपोर्शनल है बेटा, वन अपॉन आर क्यूब के प्रोपोर्शनल, ठीक है। अब बच्चों मेरे को एक बात बताओ, जब सर्कल में अपने पास में कोई पार्टिकल घूमेगा, ठीक है, तो उस पर एक फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ, ठीक है, सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है, अपन उसी फ्रेम में जाकर देख रहे हैं, ठीक है ना। तो उस फोर्स को बैलेंस कौन कर रहा है बेटा, अपन यहाँ पर लगा देंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये हो गया एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। इस time period of revolution will be given by, time period of revolution अपन को बताना है, यानी कि जो फिक्टिशियस फोर्स लग रहा है ना बेटा, वो किसके बराबर है, एम आर ओमेगा स्क्वायर।
ठीक है बेटा। और आर की वैल्यू अपने पास में क्या है, कैपिटल आर अपन को रखनी है, ठीक है, जैसा कि अपन को क्वेश्चन में गिवन है, तो ये हो गया एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अब फिक्टिशियस फोर्स की वैल्यू अगर बेटा मैं यहां डालता हूं और मेरे को क्या चाहिए, पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन जो चाहिए उसका रिजल्ट चाहिए, तो ओमेगा की जगह अपन क्या रखेंगे बेटा, टू पाई अपॉन टी, ताकि अपने पास में क्या आ जाए, टाइम पीरियड आ जाए। इज दैट क्लियर बेटा? अब देखिए यहां से मैं वैल्यू डालता हूं, एम ये हो गया आर, ओमेगा की वैल्यू डाली बेटा टू पाई अपॉन टी का whole square is proportional to one upon R cube, ठीक है। एम कांस्टेंट है, ठीक है, टू पाई अपने पास में कांस्टेंट है बेटा, और अपन ने यहाँ पर प्रोपोर्शनल साइन लगा रखा है ना, तो अपन इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से एलिमिनेट कर सकते हैं। तो ये हो गया आर क्यूब को अगर मैं इधर लेकर आऊं बेटा तो ये हो गया आर की पावर फोर, और टी का स्क्वायर अगर उधर की तरफ लेकर जाए बेटा तो ये हो गया T square, that means T is directly proportional to बेटा आर स्क्वायर। कौन सा ऑप्शन सही है भाई? फर्स्ट ऑप्शन सही है, चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है यार, फर्स्ट ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है माय डियर। देखिए भाई अगले क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं। देखिए भाई इस क्वेश्चन में दिया हुआ है a block of 200 gram mass move with a uniform speed in a horizontal circular groove. भाई एक 200 ग्राम का अपने पास में मास है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल सर्कुलर ग्रूव में चल रहा है वो, with vertical side wall of radius 20 centimetre, और उसकी जो साइड वॉल है बेटा वो 20 सेंटीमीटर अपन को दी हुई है। If the block takes 40 second to complete one round, एक राउंड कंप्लीट करने में 40 सेकंड ले रहा है, तो normal force by the side wall of the groove, अपन को नॉर्मल फोर्स बताना है कि वो कितना लगेगा ग्रूव के थ्रू, ठीक है बेटा। अब देखिए सबसे पहले इसका डायग्राम ड्रॉ करा अपन ने, यहां पर अपने पास में कोई पार्टिकल है, ठीक है, ये पार्टिकल है। अब इस पर नॉर्मल फोर्स लगेगा बेटा, यहां पर अपने पास में नॉर्मल फोर्स लग रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, तो अपन इसी फ्रेम में बैठकर सारा का सारा ऑब्जर्वेशन करेंगे बेटा। तो इस पर बाहर की तरफ क्या लगेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। तो अपने पास में यानी कि फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, नॉर्मल फोर्स की value M R omega square, ठीक है माय डियर। तो एम आर ओमेगा स्क्वायर हो गई। अब माय डियर ये बात ध्यान रखना कि जो ओमेगा है अपन यहाँ पर अपन को दिया हुआ है 40 सेकंड में, ठीक है ना, 40 सेकंड में वन राउंड कंप्लीट कर रहा है, तो ओमेगा की वैल्यू क्या डाल देंगे, टू पाई अपॉन टी अपन यहाँ पर पुट कर देंगे, और अपने पास में रिजल्ट कितना आ जाएगा, देखिए 200 ग्राम, ठीक है, ऐसा यूनिट में इसे कन्वर्ट कर देंगे। आर कितना दिया हुआ है माय डियर, देखिए 20 सेंटीमीटर, दैट मीन्स ये कितना हो जाएगा अपने पास में 20 अपॉन में 100, ठीक है। ओमेगा की वैल्यू डालेंगे two pi upon T, T कितना है माय डियर, ये अपने पास में है 40 सेकेंड कंप्लीट करने में ले रहा है ना टाइम, तो ये हो गया 40 और ये हो गया बेटा स्क्वायर। इसको सोल्व कर लेंगे, अपने पास कितना रिजल्ट आएगा, ये तीन जीरो से ये तीनों जीरो कैंसिल, ठीक है, ये हो गया अपने पास में 2 से ये 20 टाइम, ठीक है, टू ये अपने पास में हो गया फोर, ये हो गया अपने पास में हंड्रेड और ये हो गया my dear pi square upon में फोर हंड्रेड, ठीक है। तो ये फोर से hundred time cancel, pi square की वैल्यू अपन को पता है कितनी होती है बेटा, nine point eight five nine, जैसा कि यहाँ पर दिया हुआ है, और ये टेन पावर फोर, तो ये प्लस का फोर जब ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा बेटा, माइनस का फोर बन जाएगा। दैट मीन्स फोर्थ ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट होगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था बेटा, ठीक है। एक बात आप समझ पा रहे हैं कि circular motion में अगर अपन ध्यान से थोड़ी बहुत चीजें अगर देख ले तो यहाँ पर कुछ ज्यादा टफ होता नहीं है, लिटरली कुछ भी ज्यादा टफ नहीं होता है माय डियर, ठीक है। देखिए अगले क्वेश्चन पर अगर अपन बात करें तो इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, a body rotating with an angular speed of 600 revolution per minute uniformly accelerated to 1800 revolution per minute in 10 second. The number of rotation made in this process. भाई अपन को नंबर ऑफ रोटेशन बताने हैं कि कितने इसके अंदर हुए इस 10 सेकंड के अंदर। तो माय डियर एक चीज आप लोगों के दिमाग में आनी चाहिए कि अपन को नंबर ऑफ रिवोल्यूशन निकालने, दैट मीन्स अपन को पता होना चाहिए सबसे पहले थीटा। अगर थीटा पता है तो टू पाई एन वहां पर वैल्यू रखेंगे, एन की वैल्यू अगर मेरे को मिल जाएगी तो अपने पास में आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहले अपन क्या करें भाई, थीटा के बारे में सोचा तो हमारे दिमाग में आया omega t plus half alpha t square. तो अल्फा अगर मेरे को फाइंड करना है बेटा तो स्टार्टिंग लाइन में जो इंफॉर्मेशन दी है यहां से अपने पास साफ साफ अल्फा निकल सकता है। चलिए वैल्यू डालते हैं। देखो omega final is equal to omega initial plus alpha t. तो माय डियर ओमेगा फाइनल कितना है, देखो रिवोल्यूशन पर मिनट दे रखा है, रेडियन में कन्वर्ट कर ले इसे, तो ये हो गया टू पाई मल्टीप्लाई, ठीक है, वन एट डबल जीरो, ठीक है ना, ये अपने पास में कितना हो गया वन एट डबल जीरो, ठीक है, वन एट डबल जीरो अपॉन में पर मिनट दिया हुआ है बेटा, मैंने इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लिया। इनिशियल कितना दिया हुआ है सिक्स हंड्रेड रिवोल्यूशन पर मिनट, तो ये हो गया टू पाई मल्टीप्लाई सिक्स हंड्रेड अपॉन में सिक्सटी, ठीक है, और प्लस अल्फा टी की वैल्यू हो गई माय डियर टेन, ठीक है। इसको अगर मैं सोल्व करूंगा तो इसको इधर लेकर आएंगे तो बेटा अठारह सौ में से छह सौ चले गए अपने पास, तो वन टू डबल जीरो बचे, तो टू पाई मल्टीप्लाई one two double zero upon में सिक्सटी, ठीक है, और ये हो गया अल्फा टी, अल्फा और ये टी की वैल्यू हो गई माय डियर टेन। अगर मैं इसे यहां से सोल्व करता हूं तो मेरे पास में क्या रिजल्ट आ जाता है, ये सिक्सटी से कितने टाइम कैंसिल हुआ ट्वेंटी टाइम, और ये टेन से कितने टाइम कैंसिल हुआ टू टाइम, यानी कि अल्फा की वैल्यू अपने पास में कितनी आ गई, अल्फा की वैल्यू अपने पास में आ गई फोर पाई, ठीक है, अल्फा की वैल्यू आ गई बेटा अपने पास में फोर पाई रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, ये अल्फा की वैल्यू है। अब अपन को नंबर ऑफ रोटेशन इसके फाइंड करने हैं बेटा, तो नंबर ऑफ रोटेशन निकालना तो बाएं हाथ का खेल हो गया, theta is equal to omega t plus half alpha t square. तो ओमेगा इनिशियल कितना है अपने पास में सिक्स हंड्रेड रिवोल्यूशन पर मिनट, रेडियन में कन्वर्ट कर लेते हैं, टू पाई सिक्स हंड्रेड और ये पर मिनट है पर सेकंड में कन्वर्ट करा बेटा। टाइम कितना है अपने पास में, टाइम है टेन प्लस हाफ अल्फा की वैल्यू हो गई बेटा फोर पाई। टाइम कितना है अपने पास में, टाइम अपने पास में है टेन, तो टेन का स्क्वायर हो गया हंड्रेड। और अगर यहां से चाहें अपन तो थीटा की वैल्यू भी अपन यहां से क्या लिख सकते हैं बेटा, टू पाई एन लिख सकते हैं। थीटा की वैल्यू अपन कितनी लिख सकते हैं यहां से, टू पाई एन, ठीक है। तो ये हो गया टू पाई एन, ठीक है। देखिए यहां से ये टू पाई से ये टू पाई गया और ये टू से टू टाइम गया, अब यहां पर भी टू पाई हो गया बेटा, तो ये भी अपने पास में कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। इसको मैं कैंसिल करूं तो ये टेन टाइम कैंसिल हो रहा है, टेन टेन जा हंड्रेड और हंड्रेड कितना हो गया बेटा अपने पास में टू हंड्रेड, यानी कि नंबर ऑफ रोटेशन कितने हो जाएंगे बेटा इन दस सेकंड के अंदर अपने पास में टू हंड्रेड। देखिए बिल्कुल सही आंसर है बेटा, टू हंड्रेड अपने पास में रिजल्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं। The normal reaction N for a vehicle of 800 kg mass negotiating a turn on 30 degree banked road at maximum possible speed without skidding. भाई अपन को नॉर्मल रिएक्शन फाइंड करनी है बेटा कि जब वो उसकी मैक्सिमम पॉसिबल स्पीड से चल रहा है, ठीक है, तो स्किड नहीं करना, उस समय पर अपन को नॉर्मल रिएक्शन चाहिए। जो रोड है अपने पास में वो थर्टी डिग्री ऊपर उठा हुआ है, ठीक है ना, और जो नॉर्मल रिएक्शन आ रहा है वो इतना आ रहा है मल्टीप्लाई टेन पावर थ्री, तो अपन को बताना है कि आगे कौन सा अपने पास में नंबर होगा, ठीक है। कुछ इंफॉर्मेटिव वैल्यू अपन को दे रखी है, इसका यूज कर लेंगे और अपन रिजल्ट फाइंड कर लेंगे। तो my dear देखिए सबसे पहले तो ये सारा का सारा इमेज अपन समझते हैं कि अपन को क्या दिया हुआ है, ठीक है। ये अपने पास में व्हीकल चल रहा है बेटा, अब व्हीकल ये बैंक रोड पर आ गया अपने पास, एंगल कितना है ये अपने पास में थर्टी डिग्री, ठीक है, ये एंगल अपने पास में थर्टी डिग्री हो गया। अब डाउनवर्ड फोर्स कितना लगेगा my dear, ये लगेगा अपने पास में एम जी, ठीक है। और ये अपन यहां से अगर बात करें तो नॉर्मल फोर्स किधर की तरफ लगेगा, ऊपर की तरफ नॉर्मल फोर्स लग गया, ठीक है, इसमें तो कोई समस्या नहीं होगी। अब अपन क्या करेंगे, ये एमजी के कंपोनेंट कर सकते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस आपने इस तरीके के किए हुए हैं बेटा क्लास में, ठीक है। ये एंगल हो गया थर्टी डिग्री और ये अपन यहां से बात करें तो हो गया एम जी कोस थर्टी, ठीक है। और यहां से अगर अपन बात करें तो ये अपने पास में हो गया बेटा एम जी साइन थर्टी, ठीक है। अब देखिए बेटा ये ऐसे सर्कल में घूम रहा है, अपन इसी फ्रेम में बैठकर देख रहे हैं, तो इसी फ्रेम में बैठकर देख रहे हैं तो इस पर बाहर की तरफ क्या लगेगा, एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। अपन ने क्लासरूम में बिल्कुल अच्छे से समझा था इस क्वेश्चन को। ये अपने पास में कितना लग रहा है बाहर की तरफ, एम आर ओमेगा स्क्वायर। अगर बेटा मैं बात करूं इस पर इस टेंजेंशियल फोर्स की, तो ये कितना हो जाएगा, ये एंगल थर्टी डिग्री है, ये वाला एंगल भी कितना होगा बेटा थर्टी डिग्री, तो ये हो गया M R omega square cos thirty. और इसके डाउनवर्ड कंपोनेंट की अगर मैं बात करूं बेटा तो ये हो गया अपने पास में M R omega square sine thirty, ठीक है, मेरे ख्याल से तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब my dear मेरे को एक बात बताओ, देखो इसको डाउनवर्ड कौन ले जाना जा रहा है, एम जी साइन थर्टी, और इसको ऊपर की तरफ बैलेंसिंग कौन करे हुए बेटा, M R omega square cos thirty. तो एक समय ऐसा आएगा ना जब ये M R omega square cos thirty की वैल्यू ज्यादा हो जाएगी तो ये स्किड कर जाएगा। लेकिन इसको अगर यहां पर अपन को और बचाना है, इसको स्किड होने से बचाना है, तो और कौन आएगा बेटा, यहां से फ्रिक्शन। भाई फ्रिक्शन भी इसको क्या करेगा, हेल्प करेगा कि ये रोड पर बना रहे। लेकिन एक लिमिटिंग वैल्यू तो आएगी ना बेटा, जब ये जो अपने पास में फोर्स लग रहा है टेंजेंशियल फोर्स, ये इन दोनों के बराबर हो जाएगा, और अगर वो उससे ज्यादा हो गया तो फिर वो स्किड कर जाएगा। यानी कि ये लिमिटिंग केस में ये वाला फोर्स इन दोनों के बराबर हो जाएगा, और वो लिमिटिंग केस की ही अपन बात कर रहे हैं। वहीं पर अपने पास क्या होगी, मैक्सिमम पॉसिबल स्पीड होगी। तो my dear मैं इसको आगे सोल्व करूंगा। यहीं की जो फोर्स अपने पास में जो फोर्स है उनको अगर अपन बैलेंस कराते हैं तो अपन ने क्लासरूम में शानदार सा रिजल्ट निकाला था। वो रिजल्ट आपके पास में मैं लिखता हूं, बताओ जल्दी से क्या रिजल्ट आया था, आपको एक ही बार में ध्यान आना चाहिए। Tan theta is equal to N minus M G cos theta upon mu N plus M G sine theta. बोलो यार, याद आया कि नहीं आया? बिल्कुल अच्छे से अपन ने इस, इस रिजल्ट को पढ़ा था बेटा। अब वो फोर्सेस बैलेंस करा लेंगे तो अपने पास ये रिजल्ट आ जाएगा। बस फ्रिक्शन की वैल्यू क्या डालनी है, म्यू एन डाल देनी। ठीक है बेटा। अब यहां से अगर अपन इसको सोल्व आउट करें और नॉर्मल को सेपरेट कर लें, वही तो अपन को चाहिए भाई, तो नॉर्मल को सेपरेट करते हैं। तो टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं बेटा, साइन अपॉन कोस थीटा। ठीक है, और ये अपने पास में हो गया N minus M G cos theta upon में mu N plus M G sine theta. अरे बोलो यार, थोड़ा ध्यान से फोकस करना बेटा। अक्सर जो कठिन क्वेश्चन आ जाते हैं बच्चे वहीं हार मान जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों को एक बात पता होनी चाहिए बच्चों कि सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, शूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। तो my dear इसको बिल्कुल आसानी से अपन के पास में जब भी टफ क्वेश्चन आए थोड़ा सा धीरज रखे, थोड़ा सा पेशेंस रखे और उस क्वेश्चन को धुआं धुआं करे। ठीक है बेटा। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या रिजल्ट हो जाएगा, म्यू एन साइन थीटा, ठीक है ना, इसको इधर ले जाते हैं, मल्टीप्लाई करना है बस, अब कुछ भी नहीं बचा है इस क्वेश्चन में। ठीक है, ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा, इसको इधर ले जाएंगे तो ये हो गया एन कोस थीटा, ये अपने पास में हो गया M G cos square theta. ठीक है, इसको इधर लेकर आओ बेटा, M G cos square theta, तो ये प्लस का हो जाएगा। ठीक है, और अपन क्या करेंगे, एम जी कॉमन लेंगे तो sine square theta plus cos square theta, ये हो गया बेटा वन। और इसको अगर मैं उधर लेकर जाऊंगा तो यहां से क्या कॉमन आ रहा है, एन कॉमन आया अपने पास, cos theta thirty degree minus mu sine thirty, mu sine thirty. ठीक है बेटा, अब बताओ कोस थर्टी अपन को कितना दिया हुआ है, क्वेश्चन में अपन को इंफॉर्मेशन दी हुई है 0.87, यानी कि इसको लिख सकते हैं 87/100। म्यू की वैल्यू क्या दी हुई है बेटा, 0.2 दी हुई है, और साइन थर्टी कितना होता है अपने पास 1/2, यानी कि 0.5। ठीक है बेटा, तो पॉइंट हटाएंगे तो ये नीचे की तरफ इधर भी कितना आ जाएगा बेटा, 100 आ जाएगा, और फाइव टू जा कितना हो गया, 10 हो गया। ठीक है, और ये अपने पास एम जी, तो एम जी की वैल्यू कितनी हो गई बेटा, 8000, 800 था अपने पास में, और जी की वैल्यू 10। इसको यहां से सोल्व करेंगे my dear, तो कितना आ जाएगा अपने पास में, एन इंटू सेवेंटी सेवन upon hundred, यानी कि अगर मैं बात करूं तो 800, इसको मैं 800 लिख दूं और ये 100 के साथ एक जीरो चला जाएगा बेटा, तो ये कितना हो गया अपने पास में 10 की पावर 3। ठीक है, अपन को 10 की पावर 3 के रूप में ही आंसर चाहिए, अपॉन में 77। अब मेरे को एक बात बताओ, अगर यहाँ 770 होता और अपॉन में 77 होता तो 10 रिजल्ट आ जाता। अब इससे थोड़ा सा ज्यादा है तो 10 से थोड़ा सा ज्यादा रिजल्ट बताओ तो कहां पर दिख रहा है, 10 से थोड़ा सा ज्यादा, सर फर्स्ट ऑप्शन में दिख रहा है। That means my dear first option अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बोलो समझ में आया या नहीं आया? बढ़िया अच्छा सा क्वेश्चन, शानदार सा क्वेश्चन my dear. ये फॉर्मूला आपको अच्छे से पता होना चाहिए और उसमें भी अब कुछ भी नहीं बचा यार। देखो इन इक्वेशन को अगर तुम बैलेंस करा लोगे तो तुम्हारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए भाई अगले क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं। देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर मैं बात करता हूं, a boy ties a stone of 100 gram the end of 2 metre long string in wheels it around in horizontal plane. The string can withstand the maximum tension of 80 newton. भाई स्ट्रिंग पर जो मैक्सिमम टेंशन लग सकती है बेटा वो 80 न्यूटन की लग सकती है। उस पर मास लगाया हुआ है 100 ग्राम का और लेंथ जो है स्ट्रिंग की वो 2 मीटर अपन को दी हुई है। तो अपन को बताना है maximum speed with which the stone can revolve is K upon pi revolution per minute. भाई मैक्सिमम स्पीड कितनी अपन को बता रहा है वो के अपॉन पाई रिवॉल्यूशन पर मिनट, यानी कि के अपॉन पाई रिवॉल्यूशन पर मिनट बताया हुआ है बेटा। ठीक है, रेडियन पर सेकेंड या रेडियन पर मिनट ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है, तो ये बिल्कुल फोकस करने वाली बात है। बच्चे अक्सर यहां पर गलती कर देते हैं, ठीक है, ओमेगा निकाल कर छोड़ देते हैं, ठीक है ना। लेकिन अपन को पता है कि उसको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा बेटा, अपन को कन्वर्ट करना पड़ेगा रिवॉल्यूशन पर मिनट में, यानी कि अपन को फ्रीक्वेंसी उसकी फाइंड करनी पड़ेगी। ठीक है my dear, तो चलिए देख लेते हैं जल्दी से। देखिए एक मास है अपने पास में, है ना, तो ये अपन के पास में ये मास, इसको अपन सर्कल में घुमाएंगे बेटा। अब यहां पर बैठकर अपन ऑब्जर्व करेंगे तो बाहर की तरफ लगेगा एम आर ओमेगा स्क्वायर, अंदर की तरफ लगेगी बेटा टेंशन फोर्स। ठीक है, तो टी मैक्सिमम कितनी हो सकती है अपने पास में, ये अपने पास में हो गई एम आर ओमेगा स्क्वायर।
ठीक है, टी मैक्सिमम की वैल्यू अपन को दे रखी है, कितनी है, 80। ठीक है, एम की वैल्यू दी हुई है बेटा 100 ग्राम, तो इसको केजी में अपन कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, आर की वैल्यू दी हुई है 2 मीटर और ये हो गया अपने पास में ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, ये डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल, 2 से ये 40 टाइम कैंसिल हुआ और ये अगर इधर जाएगा तो 400 हुआ। दैट मीन्स ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू अपने पास में हो गई बेटा रूट फोर हंड्रेड, यानी कि ओमेगा कितना हो गया अपने पास में 20 रेडियन पर सेकेंड। लेकिन माय डियर अपन को आंसर क्या चाहिए, रिवॉल्यूशन पर मिनट, तो इसको अपन कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, तो अपने पास में कितना हो जाएगा बेटा, यहां पर रख सकते हैं अपन two pi F is equal to twenty, तो एफ कितना आ जाएगा अपने पास में, ये हो गया ten upon pi revolution per second. लेकिन बच्चों एक बात ध्यान देना, पर मिनट दिया हुआ है, तो पर मिनट दिया हुआ है तो अपन क्या करेंगे, ऊपर 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि अपॉन में सेकंड है। तो ये हो गया अपने पास में 60 से मल्टीप्लाई करना है ना, तो 60 इंटू टेन यानी कि 600 पाई रिवॉल्यूशन पर मिनट। ठीक है, तो 600 अपना के की जगह आ जाएगा बेटा, दैट मीन्स थर्ड ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, वेरी गुड। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं। एक डिस्क है with flat small bottom beaker placed on it distance r from its center is revolving about an axis passing through the center and perpendicular to its plane with an angular velocity omega. भाई अपन ने क्या करा, एक अपने पास में बीकर है, उसके बॉटम पर अपन ने कोई पार्टिकल रखा, अब वो किसी ना किसी एंगुलर स्पीड से घूम रहा है, ठीक है बेटा, ओमेगा से। The coefficient of static friction between the bottom of the beaker and the surface, अब वो जो बॉटम है और जो अपने पास में जो, आ, अपने पार्टिकल जो रखा है अपन ने उसकी सरफेस के बीच में और जो बॉटम है उसके, उसके बीच में अपने पास में फ्रिक्शन कितना दिया हुआ है बेटा, म्यू दिया हुआ है। The beaker will revolve with the disc, जो बीकर है वो रिवॉल्व कैसे करेगा, अब अपन को इनमें से बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो माय डियर बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन अगर इसका इमेज तुमने सही बना दिया तो अपने पास आंसर ऐसे चुटकियों में आ जाएगा। कैसे, देखिए जरा, ये अपन ने क्या करा, ये बना दिया यहाँ पर, ठीक है ना, ये बीकर बनाया। अब यहाँ पर इसके बॉटम में अपन ने एक पार्टिकल रख दिया या डिस्क रख दी, ठीक है बेटा। अब देखिए जैसे ये एंगुलर स्पीड से घूमेगा, ठीक है, तो इसको उधर की तरफ स्लाइड होने से कौन बचाएगा, फ्रिक्शन बचाएगा भाई, फ्रिक्शन बचाएगा और एक लिमिटिंग कंडीशन तक बचाएगा। कब तक बचाएगा बेटा, एक लिमिटिंग कंडीशन तक बचाएगा। यानी कि अगर मैं यहां पर बैठकर ऑब्जर्व करूं तो इधर की तरफ लग रहा होगा फ्रिक्शन, ठीक है ना, और बाहर की तरफ अगर मैं बात करूं तो कितना लगेगा बेटा force, M R omega square.
ठीक है, अब लिमिटिंग कंडीशन तक बचाएगा, यानी कि अपन को पता है कि जो म्यू एन होगा वो या तो इससे ज्यादा हो, एम आर ओमेगा स्क्वायर से ज्यादा हो या फिर इसके बराबर हो, तो अपने पास में वो स्लाइड होने से बच जाएगा और वो ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूमेगा। ठीक है बेटा, तो ये हो गया M R omega square. N की वैल्यू क्या रख सकते हैं बेटा, ये अपने पास हो गई एम जी, तो यहां से अगर मैं वैल्यू डालता हूं तो मेरे पास में ये हो गया एम से एम कैंसिल, और अपन को आर की वैल्यू रखनी है, आर कैपिटल आर लिखा हुआ है बेटा, तो अपन यहाँ पर कैपिटल आर अप्लाई कर लेते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं यार, है ना, बिल्कुल छोटी सी बात है। तो अगर मैंने यहाँ पर आर को सेपरेट रहने दिया, ठीक है ना, आर को कैपिटल आर, आर लिख रहे हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है, ठीक है, mu g upon omega square, R less than equal mu g upon omega square. तो सेकंड ऑप्शन में दिख रहा है बेटा R less than equal mu g upon omega square, that means second option अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है my dear, चलिए भाई सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। ठीक है, देखिए बेटा इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, for a particle in uniform circular motion the acceleration a at any point P R theta on the circular path of radius R when theta is measured from the positive x axis and v is uniform speed. भाई अपन को दिया हुआ है कि थीटा अपन को कहां से मेजर करना है बेटा, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से मेजर करना है, और v अपने पास में यूनिफॉर्म स्पीड है। ठीक है, अब यार circular motion कर रहा है और यूनिफॉर्म स्पीड आ गई, तो my dear आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए, क्या सर, कि सर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, तो केवल इस पर क्या लगेगा, रेडियल एक्सेलरेशन लगेगा। तो चलिए इसे सोल्व करते हैं, देखते हैं इस पर क्या रिजल्ट अपने पास में आता है। एक्सेलरेशन अपन को बताना है, है ना। अब अपन के पास में ये सेंटर पॉइंट हो गया, ठीक है, ये अपने पास में सेंटर पॉइंट हो गया बेटा, ये अपन ने पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में थीटा एंगल भी बना दिया, ठीक है। अब केवल इस पर रेडियल एक्सेलरेशन लग रहा है बेटा, तो सेंटर की तरफ एक्सेलरेशन कितना हो गया अपने पास में, वी स्क्वायर अपॉन में आर। ठीक है, ये एंगल थीटा है बेटा, ठीक है, ये वाला एंगल थीटा है अपने पास में, तो ये एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। अगर ये एंगल थीटा हो गया तो इसके कंपोनेंट लो ना यार जल्दी से, V square upon R cos theta, और ये वाला कितना हो गया बेटा, वी स्क्वायर अपॉन आर, ये हो गया बेटा साइन थीटा। अब मेरे को एक बात बताओ, मेरे को एक बात बताओ बेटा कि ये अपने पास में साइन थीटा हुआ, तो क्या यहां से अपन ये वैल्यू लिख सकते हैं क्या एक्सेलरेशन की, V square upon R cos theta, कौन से डायरेक्शन, माइनस आई के, इज दैट क्लियर? और ये माइनस जे के, देखिए रिजल्ट देखो तो कहां पर आ रहा है, V square upon R cos theta minus का I cap, V square upon R sine theta minus का J cap, that means third option अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है my dear, देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपन बात करते हैं।
देखिए, A ball is spun with angular acceleration alpha is equal to 6t square minus 2t where t is in second and alpha is in radian per second square at t is equal to 0. The ball has angular velocity of 10 radian per second and angular position of 4 radian per second. भाई सारे इंफॉर्मेशन गिवन है, धीरे धीरे करके एक एक वैल्यू का यूज करते हैं और अपन इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। ठीक है, अपन को बताना है कि जो एंगुलर पोजीशन है वो कितनी है, थीटा की वैल्यू अपन को बतानी है फाइनली टी टाइम पर। ठीक है बेटा, तो सबसे पहले जो इंफॉर्मेशन दी है उसी से अपन शुरुआत कर देते हैं। अल्फा की वैल्यू कितनी दी हुई है बेटा, ये अपन को दी हुई है six T square minus two T. ठीक है, अल्फा को क्या लिख सकते हैं, D omega upon D T. ठीक है, तो D omega upon D T लिखेंगे तो ये हो गया डी ओमेगा, और डी टी को उधर भेज देते हैं यार बेटा, ये हो गया six T square minus two T. ठीक है, ये हो गया बेटा डी टी। अगर मैं दोनों साइड इंटीग्रेट कर दूं, ठीक है, तो मेरे को बताओ t is equal to zero पर जो एंगुलर वेलोसिटी है बेटा वो कितनी है, टेन है, तो t बराबर रखा जीरो, यहां पर है बेटा टेन। और t time पर बात करें तो ओमेगा हमें नहीं पता, तो हमने रख दी वैल्यू कितनी बेटा, ओमेगा। अगर डी ओमेगा का इंटीग्रेशन करेंगे तो ये तो ओमेगा हो गया अपने पास में, और लिमिट लगा देंगे बेटा तो हो गया omega minus ten. Six T square integration करेंगे तो टी क्यूब अपॉन थ्री यानी कि टू टी क्यूब, ठीक है, और माइनस ये टू टी है तो टी स्क्वायर अपॉन टू, तो यानी कि ये अपने पास में रिजल्ट आएगा टी स्क्वायर। लिमिट लगा लेंगे बेटा तो वही वैल्यू आ जाएगी वापस से। काफी अच्छे से जानते हो, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो, नाक मत कटवाना, पहले ही कह रहा हूं। चलो जल्दी से इसे सोल्व करते हैं। देखो ओमेगा कितना आ गया बेटा, two T cube minus T square plus ten, ये ओमेगा आ गया बेटा। लेकिन अपन को तो एंगुलर पोजीशन चाहिए, तो एंगुलर पोजीशन चाहिए तो ओमेगा को क्या लिख सकते हो, d theta upon d t. ठीक है, चलिए वैल्यू डालते हैं, ये हो गया बेटा d theta upon d t. ठीक है ना, इस बार भी डी टी को डायरेक्ट उधर भेज दो यार, किस बात की देरी है अपने पास में। ये हो गया अपने पास d theta is equal to, उधर की तरफ भेज देंगे उसको तो two T cube minus T square plus ten, और ये हो गया बेटा डी टी। लिमिट लगा ले, चलिए लिमिट लगाते हैं, आपने बोला है तो। अब मेरे को बताओ t is equal to zero पर एंगुलर पोजीशन कितनी है बेटा, फोर है। ठीक है, तो ये रखा मैंने फोर, ये रखा जीरो। टी टाइम पर, टी टाइम पर रख दो बेटा थीटा, यही तो अपन को फाइंड करना है। तो यहां पर इंटीग्रेशन करेंगे तो ये तो कितना हो गया बेटा थीटा माइनस फोर, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, टू टी क्यूब अपॉन, ठीक है ना। अब देखो बेटा यहां पर टू टी क्यूब का इंटीग्रेशन करना है तो यार सब जानते हो टी क्यूब का करना पड़ेगा अपन को, टू तो कांस्टेंट है, तो ये हो गया टी पावर फोर अपॉन फोर, तो टू अपॉन फोर को वन बाई टू लिख लेने दो, इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए बेटा। तो ये हो गया अपने पास में T power four upon two, T square का हो गया बेटा टी क्यूब अपॉन थ्री, ठीक है, और टेन का हो गया अपने पास में टेन टी। इसको उधर लेकर जाएंगे बेटा तो प्लस का बन जाएगा। देखो तो जरा कहां पर आंसर आ रहा है अपने पास, साफ साफ मेरे को तो दिख रहा है सेकंड वाले ऑप्शन पर, T power four upon two minus T cube upon three plus ten T, और ये माइनस का फोर उधर जाएगा तो प्लस का four. That means second option अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए भाई बिल्कुल सही है सेकंड वाला ऑप्शन। देखिए भाई बेटा इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, A smooth circular groove has a smooth vertical wall as shown in the figure. A block of mass M move against the wall with a speed v. भाई अपने पास में एक ब्लॉक है, ठीक है ना, ये अपने पास में v speed से चल रहा है कुछ इस तरीके से। Which of the following curve represent correct relation between normal reaction on the block by the wall? अपन को बताना है कि नॉर्मल रिएक्शन जो लग रहा है और जो वेलोसिटी है इसके बीच में अप्रोप्रिएट जो ग्राफ है, जो सबसे करेक्ट ग्राफ है वो कौन सा होगा। ठीक है, तो देखिए बेटा अब दिमाग में एक चीज आती है कि यार इस पर क्या हो रहा है बेटा, इस पर अंदर की तरफ अगर मैं बात करूं, यहां पर बैठ जाएं अपन, इसके ऊपर की तरफ बैठ जाएं तो क्या होगा, ये यहां पर क्या करेगा, जो दीवार होगी वो नॉर्मल फोर्स लगाएगी, ठीक है, इधर की तरफ लगाएगी, ठीक है, और जो अपन यहां पर बैठकर ऑब्जर्व करेंगे तो यहां पर क्या होगा बेटा, कैसे फ्रेम में बैठ गए, नॉन इनर्शियल फ्रेम में बैठ गए, तो बाहर की तरफ क्या लगा देंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगा देंगे, तो वो कितना हो जाएगा बेटा, वेलोसिटी के बारे में बात कर रहा है तो M V square upon R हो गया, यानी कि जो नॉर्मल फोर्स लग रहा है बेटा वो किसके इक्वल हो गया, M V square upon R के, बिकॉज रेडियस कितनी दी हुई है अपन को, आर दी हुई है। यानी कि अगर मैं बात करूं एम कांस्टेंट आर कांस्टेंट, यानी कि N is directly proportional to V square. तो my dear आपको पता है कि अगर we square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया तो अपने पास में कैसा बन जाएगा, पैराबोलिक ग्राफ बन जाएगा। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है साफ साफ, ये अपने पास में फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, तो बिल्कुल अपने पास में पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई देखिए बेटा इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है, A ball is released from rest from point P of a smooth semi-spherical vessel as shown in the figure. भाई अपन को वेजल दिया हुआ है, ठीक है, अब यहां पर अपन से बोला है बेटा कि यहां से अपन ने इस बॉल को रिलीज करा, ठीक है, अब बॉल को जब रिलीज कर रहे हो बच्चा तो यहां से क्या होगा, ये आया और क्यू पॉइंट पर आ गया। अब जब ये क्यू पॉइंट पर आया तो यहां पर अपन से डिस्कशन करा ratio of centripetal force and normal reaction on the ball at point Q is a. भाई क्यू पॉइंट पर सेंट्रीपिटल फोर्स और नॉर्मल फोर्स का जो रेशियो है बेटा वो अपन को ए के इक्वल दे रखा है। अपन ने जो इंफॉर्मेशन दी हुई है वो अपन लिख लेते हैं यार बेटा। तो ए किसके इक्वल है, सेंट्रीपिटल फोर्स और नॉर्मल फोर्स के रेशियो के इक्वल हो गया।
While angular position of point Q is alpha with respect to point P, और P point के रेस्पेक्ट में अगर अपन देख रहे हैं इस Q point को, तो एंगुलर पोजीशन दे दी बेटा Q की कितनी अपन को अल्फा, ठीक है। अब अपन को ये बताना है कि अल्फा और A के बीच में ग्राफ कौन सा करेक्ट है। इज दैट क्लियर बेटा? तो सबसे पहले तो अपने दिमाग में बात आती है यार सेंट्रीपिटल फोर्स निकाले अपन, ठीक है। तो देखो बेटा सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होगा, M V square upon R, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है बेटा इसमें, ठीक है, M V square upon R. अब मेरे को ये बताओ क्या क्यू पॉइंट पर वेलोसिटी पता है क्या? अभी नहीं पता, ठीक है। तो मैंने क्या करा बेटा, क्यू पॉइंट पर वेलोसिटी निकालने के लिए वर्क एनर्जी थ्योरम लगा ली, ठीक है। अब वर्क एनर्जी थ्योरम लगाएंगे बेटा तो देखो इस क्यू वाले जो पॉइंट है यहां से मैंने एक बेस लाइन बना दी। अब जब बेस लाइन बनाई बेटा तो मेरे को ये बताओ कि ये वाली जो डिस्टेंस होगी, ये वाली जो डिस्टेंस होगी ये कितनी होगी, जल्दी बताओ भाई। ये आर है अपने पास, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी बेटा, आर साइन अल्फा। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? ठीक है। अब अपन यहां से वर्क एनर्जी थ्योरम लगाएं बेटा, तो मेरे को एक बात बताओ, पी पॉइंट से अपन इसे रिलीज कर रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी अपने पास में, काइनेटिक एनर्जी अपने पास में जीरो हो गई यहां पर, ठीक है। और जो वर्क डन होगा बेटा, ठीक है, जो अपने पास में वर्क डन होगा वो कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक आने में अपने पास में M G H. Is that clear बेटा? तो ये अपने पास में हो गया M G R sine alpha, ठीक है, इज इक्वल टू, अब ये अपने पास में चेंज इन काइनेटिक एनर्जी अगर अपन इक्वल लिखें बेटा तो ये किसके इक्वल हो जाएगी, देखो आपकी मर्जी, आप कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी बोलो, वर्क एनर्जी थ्योरम लगा लो, सबसे आंसर आ जाएगा अपने पास में, है ना, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां से कितना हो गया बेटा, ये अपने पास में, ये अपने पास हो गया हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी तो जीरो थी बेटा, तो हाफ एम यू स्क्वायर तो वो कितना हो गया जीरो, और अपने पास में बचा क्या, half M V square. M से एम कैंसिल हो गया बेटा, तो वी की वैल्यू कितनी आ गई, वी स्क्वायर की वैल्यू आ गई अपने पास में two G R sine alpha. कितनी आ गई बेटा, वी स्क्वायर की value two G R sine alpha. इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब मैं यहां पर वी स्क्वायर की जगह two G R sine alpha रखूंगा बेटा, तो आर से आर तो कैंसिल हो जाएगा, इस आर से ये आर तो कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा बेटा अपने पास में, सेंट्रीपिटल फोर्स आ जाएगा two M G sine alpha. अरे डर तो नहीं लग रहा है, डर तो नहीं लग रहा है बेटा, don't fear, Vijay sir is here, ठीक है। तो लेट्स मेक अ चीयर और डाउट करते हैं क्लियर। आ जाइए जल्दी से देखते हैं अपन सी, ये सेंट्रीपिटल फोर्स आ गया बेटा अपने पास में two M G sine alpha, ठीक है। अब अपन को क्या चाहिए, नॉर्मल फोर्स और चाहिए, तो आ जाओ अपन क्यू पॉइंट पर ऑब्जर्वेशन करते हैं बेटा, ठीक है। तो क्यू पॉइंट पर जब आप ऑब्जर्वेशन करोगे तो यहां पर लगेगा अपने पास में नॉर्मल फोर्स, ठीक है। अब यहां पर बैठकर ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं बेटा, तो बाहर की तरफ अपन क्या लगाएंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाएंगे, बिकॉज ये अपने पास में नॉन इनर्शियल फ्रेम है, ठीक है बेटा। तो ये बाहर की तरफ लगा दिया अपन ने M V square upon R. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मेरे को एक बात बताओ, नीचे की तरफ फोर्स लगेगा बेटा एम जी, क्या ये एंगल अपन बता सकते हैं क्या? यस सर बता सकते हैं। देखो ये सिमेट्री से अपन देखते हैं, ये एंगल अल्फा है तो ये वाला एंगल भी अल्फा होगा बेटा, और अगर ये अल्फा है तो ये वाला कितना होगा, ये 90 माइनस अल्फा होगा अपने पास में। भाई ये एंगल कितना हो गया, 90 माइनस अल्फा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो एम जी का एक कंपोनेंट इधर लोगे बेटा तो कितना हो जाएगा, एम जी साइन अल्फा। अरे बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ये हो गया अपने पास में M G sine alpha. Equation balance करा लेते हैं। भाई अपन यहाँ पर बैठकर ऑब्जर्व कर रहे हैं तो अपने रेस्पेक्ट में ये जो बॉल है बेटा वो कैसी है, रेस्ट में है, तो फोर्स बैलेंस करा लेते हैं। तो देखिए जरा कितना आ जाएगा अपने पास में result, N is equal to, ठीक है, एम जी साइन अल्फा और M V square upon R, M V square upon R की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, two M G sine alpha. तो two M G sine alpha में अगर एक और M G sine alpha add करेंगे तो कितना आ जाएगा, three M G sine alpha. ठीक है बेटा, तो three M G sine alpha आ गया, ये सेंट्रीपिटल फोर्स। अब देखो रेशो कितना आ रहा है, रेशो कितना आ रहा है बेटा, टू बाई थ्री आ रहा है कि नहीं आ रहा। एम जी साइन अल्फा से M G sine alpha cancel हो गया, तो सेंट्रीपिटल फोर्स और नॉर्मल फोर्स इनका रेशो अपने पास आ गया two by three. That means A जो है अपने पास में आ रहा है कितना बेटा, टू बाई थ्री, यानी कि ये कांस्टेंट आ रहा है, यानी अल्फा बढ़ेगा लेकिन ए जो है वो कांस्टेंट रहेगा। देखो तो जरा तीनों ग्राफ में कहां पर कांस्टेंट आ रहा है, सर थर्ड ऑप्शन में कांस्टेंट आ रहा है, दैट मींस थर्ड ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इज दैट क्लियर बेटा? थर्ड ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो गया। चलिए भाई देखते हैं इस क्वेश्चन में अपन को क्या दिया हुआ है। A stone of mass M tied to a string is being whirled in a vertical circular with a uniform speed. भाई अपन ने क्या करा, वर्टिकल सर्कल में इसको घुमाना चालू करा, एक स्टोन लेना है, स्ट्रिंग से बांधना है, घुमाना है। अभी नहीं, क्वेश्चन कर लेते हैं पहले, उसके बाद में ये सब करना बेटा। The tension in the string, अपन को बतानी है कि स्ट्रिंग में टेंशन कितनी होगी। अब यार बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पहले तो यहाँ पर सर्कल बना दो, जल्दी से एक सर्कल बनाओ यार, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है। देखते बेटा यहां से अपन क्या करें, ये अपन ने यहां से एक पार्टिकल को ये अपन ने बांध लिया यहां से एक स्ट्रिंग से, और इसको ऐसे circular motion अपन कराएंगे। इज दैट क्लियर? अब मेरे को बताओ कि क्वेश्चन में मतलब जो ऑप्शन है अपने पास में उसमें क्या देख रखा है अपन को, the same throughout the motion, जो टेंशन है वो सेम रह रही है क्या, चेक कर लेंगे अभी। Minimum at the highest position, भाई हाईएस्ट पोजीशन पर बात करनी है तो एक मार्क यहां पर कर लिया अपन ने। Minimum at the lowest position, lowest position पर मिनिमम है क्या, अभी चेक कर लेंगे थोड़ी सी देर में। Minimum when the rope is in the horizontal position, और हॉरिजॉन्टल पोजीशन पर मिनिमम है क्या, तो हॉरिजॉन्टल एक तो ये वाली हो गई बेटा और एक ये वाली हो गई अपने पास में। ये चारों पॉइंट पर अपन चेक कर लेते हैं और ये भी चेक कर लेते हैं अलग-अलग आ रहे हैं या सेम आ रहे हैं, तो ये फर्स्ट वाला भी चेक हो जाएगा। इज दैट क्लियर बेटा?
तो चलिए आते हैं और इसी पार्टिकल पर बैठकर सारा ऑब्जर्वेशन करेंगे। इज दैट क्लियर बेटा? चलिए देखते हैं अपन। तो पहले इस पॉइंट, पहले अपन यहाँ क्या करें, इसको नाम दे देते हैं। ये ए हो गया बेटा, ये B point, this one is C, this one is D point. तो अगर मैं ए पॉइंट पर ऑब्जर्वेशन करता हूं बेटा, तो ए पॉइंट पर टेंशन फोर्स लग रहा है, ये स्ट्रिंग ऐसे बंधी हुई है तो टेंशन फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एम जी फोर्स बेटा वो भी नीचे की तरफ लग रहा है, ठीक है, और बाहर की तरफ क्या लग जाएगा बेटा, ये अपने पास में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग जाएगा, M V square upon R, क्योंकि अपन यहीं बैठकर ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं बेटा, ठीक है। बी पॉइंट पर, ठीक है, तो बी पॉइंट पर बाहर की तरफ यहीं बैठकर ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं बेटा, तो बाहर की तरफ हो गया M V square upon R, अंदर की तरफ हो गई बेटा टेंशन टी, और डाउनवर्ड फोर्स लगेगा बिल्कुल M G. Same as it is बात होगी बेटा डी के लिए, ठीक है। तो ये टेंशन फोर्स लग गया इधर की तरफ, बाहर की तरफ अपने पास में कितना हो जाएगा M V square upon R, ठीक है, डाउनवर्ड फोर्स हो गया बेटा एम जी। और ऐसे ही अगर मैं सी पॉइंट पर बात करता हूं तो बाहर की तरफ तो हो गया बेटा M V square upon R, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ठीक है। मेरे ख्याल से अब तो कई लोगों ने आंसर भी बना दिया होगा इसका, ठीक है बेटा। ये लो डाउनवर्ड फोर्स कितना आ गया अपने पास में एम जी, ठीक है। अब टेंशन लिख लेते हैं, ए पॉइंट पर अगर टेंशन लिखते हैं बेटा तो कितनी हो जाएगी, देखो आ, ये अपने पास में टेंशन फोर्स, ठीक है, तो टेंशन प्लस एम जी, ठीक है, यहां पर प्लस साइन लगा लेते हैं अपन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, है ना। चलिए तो टेंशन प्लस एम जी ये मिलकर किसको बैलेंस कर रहे हैं बेटा, M V square upon R, is that clear, ठीक है। यानी कि ए पॉइंट पर जो टेंशन होगी बेटा वो किसके इक्वल आ गई अपने पास में, M V square upon R minus M G, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं बी पॉइंट पर और डी पॉइंट पर देखूं बेटा तो टेंशन किसके बराबर आ रही है, एक तो ये बी पॉइंट हो गया अपने पास में, एक ये डी पॉइंट हो गया, तो टेंशन आ रही है M V square upon R के इक्वल, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में केवल अपने पास में M V square upon R ही लग रहा है। इज दैट क्लियर बेटा? और अगर मैं बात करूं इस सी पॉइंट पर, तो टेंशन एट सी पॉइंट, तो देखो डाउनवर्ड फोर्स एम जी, ठीक है ना, तो ये एम जी और वहीं बैठकर अपन ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं बेटा, ठीक है ना, तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी अपन ने ऐड कर दिया M V square upon R. अब तुम सारा का सारा खेल तुम्हारे सामने है, तुम ऑब्जर्वेशन कर सकते हो बेटा। बताओ ये अपने पास में कितना आ गया, देखो टेंशन ए पर कितनी आ रही है बेटा, सबसे कम आ रही है, हाईएस्ट पॉइंट पर सबसे कम आ रही है, बी और डी पर सेम है, है ना, चेंज भी हो रही है, तो ये तो बोल रहा था सेम है, अरे नहीं भाई सेम नहीं है। Minimum at the highest position of the circular path, भाई देखो माइनस कर रहे हैं M V square upon R में से एम जी, यानी कि इससे कम अपने पास में नहीं होगा। तो ए पर बिल्कुल सही बात कर रहा है, मतलब ये सेकंड वाला पॉइंट बिल्कुल सही बात कर रहा है बेटा कि ए पॉइंट पर अपने पास में जो टेंशन होगी वो कैसी है, मिनिमम है। Is that clear? Minimum at the lowest point, lowest position of the circular path. अब बताइए बेटा लोवेस्ट जो पोजीशन है अपने पास सी पॉइंट, वहां पर मिनिमम आ रहा है क्या? नहीं आ रहा भाई, तो थर्ड ऑप्शन भी अपना गलत हो गया। फोर्थ पर बात करें minimum when the rope is in the horizontal position, horizontal position पर मिनिमम है क्या? नहीं भाई, मिनिमम नहीं है, मिनिमम तो अपने पास में ए पॉइंट पर आ गई थी। इज दैट क्लियर बेटा? देन सेकंड वाला ऑप्शन अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए देखते हैं इस वाले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है अपन को। देखिए बेटा, a particle of mass m is suspended from a ceiling through a string of length L. अपन ने एक पार्टिकल लिया जिसका मास m है, उसको अपन ने एक स्ट्रिंग के थ्रू एक सीलिंग से लटका दिया। The particle move in a horizontal circle of radius r such that r is equal to L by root two. ठीक है भाई, चलिए इसमें अपन डायग्राम बनाते हैं, है ना, देखते हैं, आज ड्राइंग भी देख लो मेरी। ठीक है, ये अपन ने क्या करा बेटा, ये अपने पास में स्ट्रिंग जिसकी लेंथ एल है, यहां पर ये पार्टिकल अपन ने ये लटका दिया बेटा और इसको अपन ऐसे घुमाने लगे। ठीक है ना, इमेजिन कर पा रहे हो? अरे बोलो, इमेजिन कर पा रहे हो? ठीक है, और कितनी रेडियस है बेटा इसकी? एल अपॉन रूट टू। अब बेटा ये एल अपॉन रूट टू हुई तो किस किस के माइंड में यह आ गया कि सर ये थीटा एंगल निकालना काफी आसान हो गया। थीटा एंगल कितना हो गया बेटा, जल्दी बताओ। वेरी गुड, 45 डिग्री। सबको समझ में आ गया भाई, एल बाय रूट टू हुआ तो 45 डिग्री थीटा एंगल आ जाएगा अपने पास में। ठीक है बेटा, अब मेरे को एक बात बताओ, अपन से पूछा क्या है, the speed of the particle will be, अपन को स्पीड बतानी है। तो चलो आ जाओ इसी बॉब पर बैठकर, इसी पार्टिकल पर बैठकर अपन सारा खेल खेलते हैं, सारा ऑब्जर्वेशन करते हैं। ठीक है बेटा, तो यहां पर आकर जब ऑब्जर्वेशन करेंगे, अब ये एक सर्कल में घूम रहा है तो इस पर क्या लगेगा बेटा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है ना, यहीं बैठकर ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं क्योंकि तो बाहर की तरफ लग गया ये एम आर ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, स्पीड बतानी है बेटा, तो अपन क्या लिख लेंगे, M V square upon R लिख लेते हैं, उसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अपन के। ठीक है, तो ये हो गया M V square upon R. ठीक है बेटा, और ये अपन के पास में टेंशन फोर्स लग रही है, टेंशन के कंपोनेंट ले लो बेटा, तो ये ऊपर की तरफ हो गया अपने पास में टी साइन थीटा, और ये वाला अपने पास में हो गया बेटा component T cos theta. Is that clear? और डाउनवर्ड फोर्स लगेगा बेटा कितना, एम जी। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इक्वेशन बैलेंस कराएंगे, रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है क्या? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ठीक है बेटा, तो देखो T sine theta is equal to कितना हो गया अपने पास में एम जी, और टी कोस थीटा कितना हो जाएगा बेटा, ये हो गया अपने पास में एम वी स्क्वायर अपॉन, ठीक है, ये M V square upon R. भाई यहां पर कैपिटल आर लिख रखा है, तो अपने पास में यहां पर क्या लिख देंगे अपन, ये स्मॉल आर हो गया बेटा अपने पास में। ठीक, ये M V square upon R, ये इक्वेशन वन हो गई, ये अपने पास में इक्वेशन टू हो गई। वन बाई टू करेंगे बेटा तो साइन अपॉन कोस क्या बन गया अपने पास में, टेन थीटा बन गया, ठीक है। तो ये हो गया M G upon M V square upon R. तो बेटा ये आर घूमकर ऊपर चला जाएगा, एम से एम कैंसिल हो गया तो ये हो गया आर जी और ये हो गया अपॉन में V square. Is that clear बेटा? अब मेरे को एक बात बताओ, टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन होता है अपने पास, तो वी स्क्वायर की वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, आर जी के इक्वल, और वी की वैल्यू किसके आ गई, किसके इक्वल आ गई बेटा, रूट आर जी के equal. That means first option अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आई होप that बेटा कि आप लोगों को अच्छे से इस सेशन समझ में आया होगा, आप लोगों ने एंजॉय करा होगा। देन बेटा कुछ लाइंस आप लोगों के लिए है। नींद चैन को त्याग कर, नींद चैन को त्याग कर आंख खोलनी पड़ती है, नींद चैन को त्याग कर आंख खोलनी पड़ती है, मेहनत करना यहाँ आसान नहीं, पूरी जान झोंकनी पड़ती है, मेहनत करना यहाँ आसान नहीं, पूरी जान झोंकनी पड़ती है, हार जीत की सोच रखे बिन, हार जीत की सोच रखे बिन, मेहनत तुझे अब करनी है, लोगों की क्यों बात सुने जब जंग तुझे खुद लड़नी है, लोगों की क्यों बात सुने जब जंग तुझे खुद लड़नी है, कोशिश तेरी काया, कोशिश तेरी काया और मेहनत तेरी परछाई है, लोगों की इन बातों से नहीं खुद से तेरी लड़ाई है, लोगों की इन बातों से नहीं खुद से तेरी लड़ाई है, परिश्रम की गर्मी में, परिश्रम की गर्मी में तुझे खुद को तपाना होगा, परिश्रम की गर्मी में तुझे खुद को तपाना होगा, छू सकता है तू हर एक मंजिल, छू सकता है तू हर एक मंजिल, खुद को याद दिलाना होगा। जी हाँ माय डियर, खुद को याद दिलाना होगा। तो माय डियर, जीत कर दिखाना है अपन को उन सभी को जो केवल और केवल तुम्हारी ही जीत का इंतजार कर रहे हैं। तो माय डियर, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। All the very best and thank you so much.